दोस्तों, अगर आप भी ravindrajadeja और ravichandranashwin को महान खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों, बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में भारतीय टीम को मिली शानदार जीत, तो भारतीय खिलाड़ियों की बीवियों ने दिया बड़ा बयान। भारतीय खिलाड़ियों की तारीफ करते हुए जीत लिया सभी का दिल। जी हां दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के बीच खेले गए पहले टेस्ट मैच के चौथे दिन भारतीय टीम को जीत मिल गई है, जिसके बाद भारतीय खिलाड़ियों की पत्नियों का बयान सामने आया है। इस बीच rohitsharma, viratkohli से लेकर ravichandranashwin और ravindrajadeja की पत्नियों ने एक ऐसा बयान जारी कर दिया है जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो आखिरकार खिलाड़ियों की पत्नियों ने भारत की जीत के बाद क्या कहा है ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारतीय टीम की बांग्लादेश की टीम के खिलाफ जीत को किस खिलाड़ी के दम पर जीता गया है? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, आपको तो पता ही है भारत और बांग्लादेश के बीच टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट मैच चेन्नई के मैदान पर खेला गया, जहां पर इस मैच में भारतीय टीम को 280 रन से जीत मिली है। दरअसल इस मैच में भारतीय ने टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ छिहत्तर रन ऑल आउट होकर बनाए और उसका पीछा करते हुए बांग्लादेश की टीम ने एक सौ उनचास रन ऑल आउट होकर बना दिए। हालांकि दो सौ सैंतालीस रन की लीड हासिल करने के बाद भारतीय टीम ने दूसरी पारी में दो सौ सत्तासी रन चार विकेट के नुकसान पर बनाने के साथ पारी को घोषित कर दिया, जिसके चलते पांच सौ पंद्रह रन का लक्ष्य बांग्लादेश की टीम को मिल गया। ऐसे में बांग्लादेश की टीम मात्र दो सौ चौंतीस रन पर ऑल आउट हो गई और भारतीय टीम को दो सौ अस्सी रनों से शानदार जीत मिल गई। ऐसे में भारतीय टीम की जीत के बाद भारतीय खिलाड़ियों की पत्नियों का बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें rohitsharma की पत्नी रितिका ने बयान देते हुए कहा है कि आज हमारी भारतीय टीम ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए जीत दर्ज की है, जिसके चलते मुझे काफी ज्यादा खुशी हो रही है। आज भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने बांग्लादेश की टीम को हराने के साथ सभी को बता दिया कि इस भारतीय टीम को हरा पाना काफी ज्यादा मुश्किल है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि हमारी टीम के खिलाड़ियों ने विरोधी टीम को सिर्फ हराया नहीं है, बल्कि विरोधी टीम को काफी ज्यादा बेइज्जती की है, जो बताता है कि हमारी टीम किस प्रकार से खतरनाक प्रदर्शन फिलहाल की स्थिति में कर रही है। ऐसे में मेरा मानना है कि हमारी भारतीय टीम को दूसरे मैच में भी बेहतर तरीके से जीत मिलेगी और इस सीरीज को हमारी टीम अपने नाम कर लेगी। तो वहीं viratkohli की पत्नी अनुष्का शर्मा ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम ने बांग्लादेश के खिलाफ जीत दर्ज करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया है। आज उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सभी को बता दिया है कि भारतीय टीम के सामने भारत में किसी भी टीम का जीतना बिल्कुल संभव नहीं है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि बांग्लादेश की टीम हाल ही में पाकिस्तान की टीम को हराकर आई है। ऐसे में पाकिस्तान की टीम को हराने के बाद कोई भी टीम अपने आप को मजबूत क्यों समझना चाहती है। भारतीय टीम ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया और मुझे लगता है कि इस भारतीय टीम को अब रोक पाना काफी ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि अब ये टीम दूसरे मैच में भी बेहतर प्रदर्शन कर जीत दर्ज करेगी। तो वहीं ravindrajadeja की पत्नी रिवाबा ने बयान देते हुए कहा है कि इस मैच के अंदर भारतीय टीम में काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया। आज हमारी टीम के सभी खिलाड़ियों ने अपने शानदार खेल के जरिए बांग्लादेश की टीम को बता दिया कि वो अपने आप को काफी ज्यादा मजबूत समझने की कोशिश ना करे। वो बेशक स्पिन की सबसे खतरनाक टीमों में से एक हो, लेकिन हमारे देश में आकर हमारी टीम के खिलाफ जीतना उनके लिए काफी ज्यादा बड़ी चुनौती होगी। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि हमारी टीम के सामने हमारे सामने यहां पर ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को जीत दर्ज करने का मौका मिला है।
तो वहीं बांग्लादेश की टीम अपने आप को क्यों इतना ज़्यादा मजबूत समझ रही है? तो वहीं ravichandranashwin की पत्नी प्रीति नारायण ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम ने काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए इस मैच को अपने नाम किया है। आज हमारी टीम में सभी खिलाड़ियों ने अपने कौशल और क्षमता के दम पर मैच को अपने नाम किया है। हमारी टीम ने शानदार गेंदबाजी की और बल्लेबाजी की है, जो किसी भी टीम को आसानी से परेशान कर सकती है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि बांग्लादेश की टीम ने पाकिस्तान को हराया था। ऐसे में पाकिस्तान की टीम को हराने के बाद बांग्लादेश की टीम अपने आप को काफ़ी ज़्यादा मजबूत समझ रही है, लेकिन असल में बांग्लादेश की टीम कुछ भी नहीं है, क्योंकि हमने उनके मुताबिक कुछ बनाकर जीत दर्ज की है और इसके जरिए पता चल रहा है कि बांग्लादेश बिल्कुल बेकार टीम है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है बांग्लादेश के खिलाफ भारतीय टीम का टर्निंग पॉइंट क्या रहा? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।